नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं NCERT का सार संग्रह, पिछली बार मैंने आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी कराया था और इस बार मैं आपके सामने एंशिएंट हिस्ट्री लेकर के हाजिर हूँ, जो कि आप सामने देख सकते हैं। NCERT सार संग्रह mahesh varnwal का बुक से लिया गया है और इसका वन लाइनर है, सभी प्रतियोगिताओं परीक्षाओं के लिए समान उपयोगी है। तो चलिए देखते हैं एंशिएंट हिस्ट्री, भारतीय इतिहास। इसके बाद हम आपको मेडिवल करा देंगे, उसके बाद आपको हम मॉडर्न हिस्ट्री भी करवा देंगे इसी बुक से। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि और भी जो दोस्त हैं मेरे वो तैयारी करें, जिनको भी उनको भी इसका लाभ मिल सके। चलिए दोस्तों, शुरू हो गया प्राचीन भारत के इतिहास। देख लीजिए दोस्तों, प्राचीन भारत के ऐतिहासिक स्रोत क्या-क्या स्रोत थे। किसी व्यक्ति, समाज अथवा देश से संबंधित महत्वपूर्ण विशिष्ट व सार्वजनिक क्षेत्र की घटनाओं, तथ्यों आदि का कालक्रम विवरण इतिहास कहलाता है। इतिहास का पिता किसे कहलाता है? हेरोडोटस को। प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित प्रथम वास्तविक पुस्तक किसे माना जाता है? तो राजतरंगिणी को। उत्कीर्ण चिन्ह वाले प्राचीनतम सिक्के क्या कहलाते हैं? तो आहत सिक्के। भारतीय प्रागैतिहासिक अध्ययन से संबंधित प्री हिस्टोरिका इंडिका किसकी कृति? तो स्टुअर्ट पिगट। चीनी यात्रियों ने अपने यात्रा वृत्तांत में भारत के किस शब्द का प्रयोग किया था? तो इंतु। उत्कीर्ण लेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता? तो अभिलेख शास्त्र। लिपियों के विकास का अध्ययन को पुरालिपि विद्या कहा जाता है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का नाम उल्लेख किस अभिलेख से प्राप्त हुआ था? तो हाथी गुम्फा, हाथी गुम्फा अभिलेख से। प्राचीन भारत का सर्वप्रथम सुनियोजित इतिहास किसने तैयार किया था? बी एस स्मिथ ने। और ये कौन कौन सा काल में दिया हुआ है सब देख लीजिए। प्रागैतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। इतिहास को तीन समय में विभाजित किया गया है। पूरा मानव उत्पत्ति से तीन हज़ार ईसा पूर्व तक, तीन हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः हज़ार ईसा पूर्व तक, सॉरी तीन हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः सौ ईस्वी तक आदि ऐतिहासिक काल है, और छः सौ ईसा पूर्व से आगे का आपका ऐतिहासिक काल है, हिस्टोरिकल पीरियड। मानव उत्पत्ति से तीन सौ तीन हज़ार ईस्वी पूरा पुरातात्विक साक्ष्य अध्ययन का एकमात्र स्रोत, क्योंकि लिखित साक्ष्य इसका उपलब्ध नहीं है। आदि ऐतिहासिक काल में आपका लिखित लिखित साक्ष्य उपलब्ध किंतु अपठनीय, मतलब ऐसा लिखा हुआ जिसको आप पढ़ नहीं सकते हैं। ऐतिहासिक काल में आपका पुरातात्विक एवं साहित्यिक दोनों प्रकार के साक्ष्य उपलब्ध हैं। प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए किन स्रोतों का प्रयोग किया जाता है? धार्मिक ग्रंथ, ऐतिहासिक ग्रंथ, पुरातात्विक साक्ष्य तथा विदेशी विवरण। ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किस विद्वान ने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। भारत, भारत के प्राचीनतम ग्रंथ, ग्रंथ वेदों का संकलनकर्ता किसे माना जाता है? तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास। पौराणिक मान्यता के अनुसार भारत के प्राचीनतम राजा कौन थे? तो वैवस्वत मनु। वायु पुराण, वायु पुराण में किस वंश का उल्लेख मिलता है? तो गुप्त वंश का। कौटिल्य के अर्थशास्त्र से किस वंश के इतिहास की जानकारी मिलती है? तो मौर्य वंश। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो कल्प सूत्र से। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत एक संलग्न संगठन है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। मत्स्य पुराण किस वंश से संबंधित हो? आंध्र सातवाहन वंश से। विष्णु पुराण किस वंश से संबंधित हो? तो मौर्य वंश से। खरोष्ठी लिपि किस लिपि से जाने, लिपि जानी जाती है? तो दाएं से बाएं की ओर लिखी जाती है। नारद स्मृति, नारद स्मृति नारद स्मृति से किस वंश की जानकारी मिलती है? तो गुप्त वंश की। स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुस्तक कौन सा है? तो मनुस्मृति। शुंग काल का मानक ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो मनुस्मृति का। स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी किस ग्रंथ में कहा गया? शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया। शतपथ ब्राह्मण में आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है किस किस ग्रंथ में स्त्री को पुरुष की अर्धांगिनी कहा गया? तो आपको जवाब देना है शतपथ ब्राह्मण में। इधर देख लीजिए क्या, आप बाकी आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि और से डिटेल करके हम पढ़ाएँगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। प्रमुख अभिलेख व शासक, इसमें देख लीजिए हाथी गुम्फा अभिलेख किस शासक के में? तो कलिंग नरेश खारवेल, ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय, नासिक अभिलेख आपका गौतमी बलश्री, जूनागढ़ अभिलेख आपका रुद्रदमन, प्रयाग स्तंभ अभिलेख आपका समुद्रगुप्त, मंदसौर अभिलेख मालवा नरेश यशोवर्मन, ग्वालियर अभिलेख प्रतिहार नरेश भोज, देपाड़ा अभिलेख आपका बंगाल शासक विजय सेन, भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख स्कंदगुप्त। बौद्ध स्तंभ लेख किस किससे जानकारी मिलती है? तो शुंग काल की। हेनसांग ने अपनी यात्रा वृत्तांत का वर्णन किस पुस्तक में किया, किया था? तो सी यूकी में। अरबी भाषा की पुस्तक किताबुल उल हिंद की रचना किसने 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 की थी? अलबरूनी ने। इधर देख लीजिएगा नीचे चीनी लेखकों का विवरण दिया गया। हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया था? तो नालंदा विश्वविद्यालय, जो कि अभी फिर से निर्माण हो रहा है। पतंजलि के महाकाव्य से किस वंश का इतिहास का पता चलता है? तो शुंग वंश का। मार्को पोलो द्वारा किस राज्य की यात्रा का उल्लेख मिलता है? तो पांड्य राज की। और चीनी लेखकों का वर्णन है फहियान, हेनसांग, इति सिंह। सती प्रथा का प्रथम लिखित साक्ष्य 510 ईस्वी में भानुगुप्त के एरन अभिलेख से प्राप्त होता है। आगे देखिए आ गया पाषाण काल। इसको भी तीन अथी में भागा गया, तीन काल में बांटा गया। पूर्व पाषाण काल, प्लेस्टोनिक एज, मध्य पाषाण काल, मेसोलिथिक एज और नन पाषाण काल, नियोलिथिक एज। पूर्व पाषाण काल आपका छब्बीस लाख से लेकर के नौ हज़ार ईसा पूर्व, मध्य पाषाण काल नौ हज़ार ईसा पूर्व से लेकर चार हज़ार ईसा पूर्व, नव पाषाण आपका चार हज़ार ईसा पूर्व से लेकर पच्चीस सौ ईसा पूर्व। नव पूर्व पाषाण काल आपका देख लीजिए, पूर्व पाषाण काल निम्न पूर्व पाषाण काल हो गया छब्बीस लाख से पचास हज़ार ईसा पूर्व तक। आपका मध्य पाषाण काल पचास हज़ार ईसा पूर्व से लेकर चालीस हज़ार ईसा पूर्व तक, उच्च पाषाण काल हो गया चालीस हज़ार ईसा पूर्व से लेकर नौ हज़ार ईसा पूर्व तक। पाषाण युगीन अनुसंधान आरंभ करने का श्रेय किसे दिया था? रॉबर्ट ब्रूसफ्रूट को। मानव इतिहास का प्रारंभिक काल क्या कहलाता? पूर्व पाषाण काल। प्राचीन भारत के औजार और अस्त्र शस्त्र बनाने के लिए निवासी किस पदार्थ का प्रयोग करते हैं? पत्थर। प्राचीन भौगोलिक प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का खंड है? जम्बू द्वीप का। सर्वप्रथम मानव सदृश प्राणी जो होमोसेपियंस से प्रजातीय रूप से भिन्न था उसे समानतः किस रूप में जाना जाता तो पिथेन पिथेकेंथ्रोपस के रूप में। भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त होते हैं? हथनौरा नर्मदा घाटी से। पाषाण संस्कृति संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक सांस्कृतिक अवशेष किस पुरास्थल से प्राप्त हुए? मेहरगढ़ से। जुते हुए खेत का साक्ष्य किस पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा से। बृहत पाषाणिक स्मारकों की पहचान किस रूप में की गई? तो मृतक को दफनाने के रूप में। प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए? तो मेहरगढ़ से। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो तांबा का प्रयोग किया। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो तांबा धातु का प्रयोग किया। प्रस्तर युग में प्रस्तर युग के लोगों के पास प्रथम घरेलू पशु कौन सा था? तो कुत्ता। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ किस काल से माना जाता है? तो मध्य पाषाण काल से। मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले? तो आदमगढ़ से। मानव द्वारा खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम किस काल में प्रारंभ हुई थी? तो नवपाषाण काल में। मानव द्वारा खाद्यान्नों की कृषि जो मतलब खाने वाला जो भोजन है उसको सर्वप्रथम किस काल में प्रारंभ हुआ था? नवपाषाण काल में। मानव द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाला प्रथम अनाज कौन सा था? जौ। चालकोथिक युग को किस अन्य नाम से जाना जाता है? ताम्रपाषाणिक युग। ताम्रपाषाण कालीन स्थल देख लीजिए, इमामगढ़ महाराष्ट्र, कच्ची मिट्टी के मकान में गोलाकार गड्ढे वाले मकान के साक्ष्य मिलते हैं। दायमाबाद महाराष्ट्र, कलश कलश समाधान तथा कलशों को घर के फर्श के नीचे रखने का प्रमाण। सबसे बड़ा ताम्रपालिक स्थल नवदा टोली जो कि महाराष्ट्र में है, ये भी इसका उत्खनन एच डी संकालिया द्वारा चित्रित काले मृदभांड का प्रमाण मिले हैं। नेवासा आपका महाराष्ट्र, पेटसन का प्रथम साक्ष्य और लाल किले पर काले डिजाइन वाले चाक निर्मित बर्तनों के प्रमाण। ताम्रवती में आपका राजस्थान, यहाँ से प्राप्त काले मृदभांड सफ़ेद रौखिक चित्रों से सजे रहते हैं। नवपाषाण काल नवपाषाण काल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में सर जॉन लुवाक ने किया था। आगे देखिए क्या है, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण का प्रथम महानिदेशक कौन है? तो जॉन मार्शल। भारतीय पुरातात्विक पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम। भारत के किस आरंभिक पुरापाषाण काल युग के शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए थे? भीमबेटका, मध्य प्रदेश। कुंभकार्य मिट्टी के बर्तन बनाने की कला सर्वप्रथम किस आ, किस युग से, किस प्रमाण युग, किस युग से प्राप्त होता? नवपाषाण काल से। एबल पेबल उपकरण संबंधित निम्न पूर्व पाषाण काल से। तामबती का तामबती के नाम से कौन सा संस्कृति प्रसिद्ध है? तो आहार संस्कृति। माइक्रोलिथिक औजार संबंधित मध्य पाषाण काल से। बेलन घाटी से प्राप्त औजार किस काल से संबंधित? निम्न पूर्व पाषाण काल से। मानव के आर्कटिक और खाद्य संग्रह की अवस्था किस काल से जुड़ित? पूर्व पाषाण काल से। नव पाषाण कालीन कालीन संस्कृति में संस्कृति महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे उत्तर दक्षिण दिशा में रखकर दफनाते हैं। भारत के दो सर्वाधिक प्राचीन ज्ञात तथा मध्य ज्ञात मध्य पाषाण कालीन स्थल कौन से? महा महादही और सराय नहर राय। आधुनिक मानव होपियोसेपियन होमोसेपियंस का प्रादुर्भाव कब हुआ था? उच्च पूर्व पाषाण काल में। क्वार्टजाइट पत्थरों के स्थान पर जैस जैप्सर चर्ट आदि का पत्थर सर्वप्रथम कब प्रयुक्त हुए थे? मध्य पूर्व पाषाण काल में। अग्नि का उपयोग करना मानव ने सर्वप्रथम कब सीखा था? नव पाषाण काल में। भारत ने भारत में जीवाश्म का एकमात्र प्रमाण कहाँ मिला? शिवालिक पहाड़ी से। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुए थे? मेहरगढ़ से। कपास के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए मेहरगढ़ से। नवदा टोली नामक ताम्रपाषिक स्थल का उत्खनन एच डी संकालिया ने किया था। नवदा टोली वर्तमान मध्य प्रदेश में अवस्थित है। हड्डी निर्मित उपकरण किस भारतीय पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुए? तो सराय नहर सराय नहर राय से। गौरिका मृतभांड गौरिका मृतभांड पत्र का नामकरण कहाँ हुआ था? हस्तिनापुर से। सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य स्थल मोहनजोदड़ो, चान्हूदड़ो, सुतकोंडोर, हड़प्पा तथा कोटदीजी वर्तमान पाकिस्तान में स्थित है। नवपाषाण कालीन स्थल बुर्ज होम जो कि आपका कश्मीर में है, यहाँ से आपका मिला था। कब्रों में मालिक के साथ कुत्ते दफनाने के साक्ष्य प्राप्त हुए थे। आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कुत्तों कब्र में मालिक के साथ कुत्ते दफनाने की साक्ष्य जो मिले हुए कहाँ से मिले हैं? तो आपको जवाब देना है बुर्ज होम कश्मीर। गुफर काल जो ये भी कश्मीर में यहाँ से प्राप्त हुआ आपका कृषि व पशुपालन के साक्ष्य मिला है, हड्डी निर्मित औजार मिला है, धूसर मृदभांडों का प्रयोग प्रमाण मिला है, सिलवट्टा व हड्डी से निर्मित सुई के साक्ष्य प्राप्त हुए। मेहरगढ़ जो कि पाकिस्तान में, यहाँ से आपको गेहूँ की तीन व जौ की दो किस्मों की खेती के प्रमाण, कच्ची ईंटों के आयताकार मकान और प्राचीनतम अस्थायी जीवन के साक्ष्य मिले हैं। कहाँ से? मेहरगढ़ पाकिस्तान में पड़ता है। मदहदा मदहा जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यहाँ से गोलाकार झोपड़ियों के प्रमाण धान के अलावा जौ की खेती व पशुबाड़ा पशुबाड़ा के भी साक्ष्य मिले हैं। कोल्डिभा से जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, यहाँ से आपको धान की खेती के प्रमाण, जो कि धान की खेती का भारत में ही नहीं बल्कि विश्व में सबसे प्राचीनतम साक्ष्य माना जाता है, कहाँ से मिला है? कोल्डिभा, उत्तर प्रदेश। संगन कल्लू जो कि कर्नाटक में, यहाँ से आपको राख के टीले प्राप्त हुए जो कि बेल्लारी जिले में अवस्थित है। पिकली पिकली हली ये भी आपका कर्नाटक में है। सक राख के ढेर से डाक के ढेर व निवास स्थल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। चौपानी मांडो ये उत्तर प्रदेश में मधुमक्खी के छत्ते जैसे झोपड़ियाँ, ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण व हस्तनिर्मित मृदभांड के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। साड़ू सारू तारू ये आपका असम में गुवाहाटी के समीप उत्खनन में आदिम कुल्हाड़ियों व चित्रित मडभांड प्राप्त हुए हैं। चिरांद जो कि आपका बिहार में हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं जो प्राय हिरणों के हिरन के सिंग से सिंगों से निर्मित हैं। दाओजली जो कि आपका असम में है, कृषि के पशुपालन के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुए हैं। नीचे देखिए क्या है, नबदा टोली नामक ताम्रपाषाण स्थल का उत्खनन एच डी संकालिया ने किया था। नबदा टोली वर्तमान में मध्य प्रदेश में अवस्थित है। आगे चलिए दोस्तों, अब आके दोस्तों आपका हड़प्पा सभ्यता, क्योंकि इससे तो क्वेश्चन हर एक एग्जाम एक क्वेश्चन तो मिनिमम एक क्वेश्चन जरूर रहता है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक हड़प्पा नामक पुरास्थल किस सभ्यता से संबंधित? सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता की लिपि क्या है? तो भाव चित्रात्मक। हड़प्पा सभ्यता की जानकारी का प्रमुख स्रोत क्या? पुरातात्विक खुदाई। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है? मृतकों का टीला। सिंधु घाटी सिंधु घाटी सभ्यता किससे संबंधित? आदि ऐतिहासिक युग से। मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? पूर्व आर्यकाल से। सिंधुवासियों की सिंधुवासियों ने पहली बार तांबे में टीन मिलाकर कांसा तैयार किया था, इसलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। हड़प्पा की समकालीन सभ्यता रंगपुर कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में। हड़प्पा सभ्यता का कौन सा स्थल जहाँ दुर्ग तथा निचला नगर अलग प्राचीरों से घिरा हुआ है? कालीबंगन। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा सभ्यता के पुरातात्विक खुदाई किसके द्वारा तय की? सर जॉन मार्शल के द्वारा। हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई? तो लोहा का। सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? मातृ देवी की। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार सिंधु सभ्यता का स्थल बनवाली, हरियाणा, घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है। धौलावीरा नामक पुरातात्विक स्थल किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य का प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुआ था? धौलावीरा से। हड़प्पा कालीन मोहरों के सर्वाधिक प्राचीनतम सर्वाधिक प्रचलित आकार कैसा है? वर्गाकार। हड़प्पा संस्कृति के मोहरों घोड़े मोहरे घोड़े पर अंकन नहीं हुआ है। आधुनिक आधुनिक देवनागरी लिपि का प्राचीनतम रूप क्या है? ब्राह्मी लिपि। विश्व में सबसे पहले कपास की खेती का आरंभ कहाँ से हुआ? भारत में। सैंधव सभ्यता के समकालीन मिस्र की सभ्यता नील नदी के तट पर विकसित हुई थी। सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित वृषभ मुद्रा किस पुरातात्विक स्थान से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से। मृण मट्टिका पर उत्कीर्ण सिंहयुक्त देवता के मुहरे मुहर कहाँ से प्राप्त हुई? तो कालीबंगन से। लेखन कला की प्रणाली विकसित करने वाली प्रथम प्राचीन सभ्यता सुमेरियन सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता गैर आर्य सभ्यता थी क्योंकि यह नगरीय सभ्यता थी, जबकि आर्य मुख्यतः कृषि पर आश्रित थे। याद रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की सभ्यता रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक क्या था? मृदभांड। दोस्तों अगर मेरा प्रयास आपको रियली में अच्छा लग रहा है तो भी लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि और वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि और भी जो दोस्त हैं मेरे जो तैयारी करें उनको भी इसका लाभ मिल सके।
अगला देखिए क्या सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व की सभ्यता रखे जाने का महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो मृदभांड। भारत में किस प्रकार के मृदभांड द्वितीय नगरीकरण के प्रारंभ के प्रतीक माने गए हैं? उत्तरी काले पालिस्कृत मृदभांड। भारत में चांदी की उपलब्धता का प्राचीनतम साक्ष्य किस सभ्यता से मिले? तो हड़प्पा सभ्यता से। हड़प्पा काल में हड़प्पा काल की मुद्राओं का निर्माण में मुख्यतः किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो सेलखड़ी। नीचे देखिए मांडा है जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है। यहाँ से सुन सुन कोंडर, बलूचिस्तान, पाकिस्तान, हड़प्पा की सीमा है, आलमगीरपुर, उत्तर प्रदेश और आपका पाकिस्तान, बलूचिस्तान। और नीचे आपका दैमाबाद महाराष्ट्र में है। नीचे देख लीजिए लोहा, लोथल को हड़प्पा, लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो भी कहा जाता है। इसका पूर्वी भाग में एक गौदीवाड़ा का साक्ष्य मिला है। आगे देखिए क्या है दोस्तों, हड़प्पा कालीन स्थल आ गया, महत्वपूर्ण तथ्य, हड़प्पा मोंटगोमरी जिला कहाँ पड़ता है? उत्खननकर्ता कौन थे? राय बहादुर दयाराम साहनी, व्हीलर, माधव स्वरूप वत्स। वर्ष उन्नीस सौ इक्कीस में किस नदी किनारे मिला है? हड़प्पा सभ्यता रावी नदी किनारे। अन्न भंडार कांस्य से निर्मित खिलौना, गाड़ी, पारदर्शी वस्त्र पहने हुए एक मूर्ति, गरुड़ चित्रित मुर्दा, मछुआरे का मछुआरे का चित्र, शंख का बैल, कांस्य दर्पण। मोहनजोदड़ो आपका लरकाना जिला जो कि पाकिस्तान में पड़ता है, यहाँ से इसकी खोज की किसने की थी? राखालदास बनर्जी, मार्टियम व्हीलर। 1922 में सिंधु नदी किनारे विशाल स्नानागार, पुरोहितों का आवास, महाविद्यालय, सोलह मकानों का बैरक, कांस्य निर्मित नग्न महिला मूर्ति, दाढ़ी बना दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति, चमकते हुए बंदर का चित्र, एक श्रृंगी पशुओं वाले मुद्राएँ प्राप्त हुई। लोथल जो कि अहमदाबाद जिला गुजरात, रंगनाथ राव उन्नीस सौ पचपन उन्नीस सौ बासठ, कृष्ण नदी किनारे, भोगवा नदी किनारे गोदीवाड़ा, वृत्ताकार तथा चौकोर अग्नि निवेदिका, हाथी दांत, चावल व चावल व बाजरे पर दो मुहे राक्षस का अंकन, फारस की मुद्रा, फारस की मुहर, घोड़े की मृण मूर्ति, तीन युग्मित समाधियां, चालक, लोमड़ी का चिन्ह। चांगुदड़ो जो कि सिंध में पाकिस्तान में पड़ता है, उत्खनन करता अर्नेस्ट मैके व एम सी मजूमदार। वर्ष उन्नीस सौ इकतीस, कृष्ण नदी किनारे, सिंधु नदी किनारे मनके बनाने का कारखाना, बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते का साक्ष्य, लिपिटिस कांस्य गाड़ी, बकराकार ईंट, कंघा, तीन घड़ियालों तथा दो मछलियों के अंकन वाली मुद्रा, काजल पाउडर प्राप्त हुई। कालीबंगन हनुमानगढ़ जिला राजस्थान में आपका है। इसके उत्खनन करता अमलानंद घोष, वज्र ब्रजवासी लाल एवं बी के थापर। किस वर्ष उन्नीस सौ तिरपन और हनुमानगढ़ जिला आपका 1960 में। कहाँ से किस नदी किनारे? घग्गर नदी किनारे है। यहाँ से मिला आपको जुते हुए खेत का साक्ष्य, भूकंप के साक्ष्य, अग्नि हवन कुंड, अलंकृत ईंट, चूड़ियाँ, संभवतः एक साथ एक साथ फसल बोने के साक्ष्य, लकड़ी की नाली। राखीगढ़ी आपका जो कि पड़ता है हिसार हरियाणा, इनकी खोज किए थे सूरज भान जी ने 1969 में। और किस नदी किनारे? घग्गर नदी किनारे ताम्र उपकरण, हड़प्पा लिपि युक्त मुद्रा। कोट दीदी कोट दीजी खैरपुर पाकिस्तान, धुरिये एवं फाजल अहमद खान 1935 में, 1955 में। सिंधु नदी किनारे किलेबंदी का साक्ष्य नहीं, कच्चे ईंट के मकान व चूल्हे। बनवाली बनवाली हिसार हरियाणा। आर एस बिष्ट, रविंद्र सिंह बिष्ट उन्नीस सौ तिहत्तर, सरस्वती मिट्टी का हल, सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए का साक्ष्य तथा जौ के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। रोपड़ रूपनगर पंजाब, यज्ञदत्त शर्मा उत्खनन करता है इसके हैं। वर्ष 1955 में नदी सतलज नदी, तांबे के कुल्हाड़ी, मानव के साथ कुत्ते दफनाने का साक्ष्य। रंगपुर आपका कठियावाड़ कठियावाड़ गुजरात, एस एस आर राव के द्वारा खोजा गया उन्नीस सौ चौवन में। भावर मंदार नदी किनारे ज्वार बाजरा तीन संस्कृतियों के अवशेष, नलियां, कच्ची ईट, दुर्ग, धान की भूसी। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश मेरठ, ये खोजा गया आपका एकदत्त शर्मा उन्नीस सौ अंठावन में। हिंडन नदी मृदभांड पर रंगीन चित्रकारी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सुत कोंगडर जो कि बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। ऑर्जेस स्टाइल और जॉर्ज डेल्स उन्नीस सौ सत्ताईस से उन्नीस सौ बासठ में दासक नदी किनारे तीन संस्कृतियों के साक्ष्य यहाँ से मिला है। सुत कोंगडर बलूचिस्तान पाकिस्तान में तीन संस्कृतियों के साक्ष्य पाकिस्तानी प्राकृतिक चट्टान पर अवस्थित मानव अस्थि से भरा बर्तन, बेबीलोन से व्यापार का साक्ष्य, बंदरगाह मांडा जो कि जम्मू कश्मीर में है, जगपति जोशी के द्वारा खोजा गया है उन्नीस सौ बिरासी में चेनाब नदी पर। चाट ब्लेड हड्डी निर्मित मानग्रह मोहरों के साथ प्राप्त हुए हैं। और सुत को जो कि पेरिन बलूचिस्तान, बलूचिस्तान आपको पाकिस्तान में पड़ता है, इसकी खोज की है जॉर्ज डेल्स उन्नीस सौ बासठ में। सादिक कौर यह दो, दो टीले व मृदभांड के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सुट कोटदा गुजरात, जगपति जोशी उन्नीस सौ चौंसठ में। सरस्वती कलश समाधान, घोड़े की मिट्टी, तराजू का पलड़ा। हड़प्पा सभ्यता में विनिमय का मुख्य माध्यम वस्तु में विनिमय, वस्तु विनिमय प्रणाली को माना जाता है। आगे देखिए वैदिक काल आ गया आपका यहाँ से। वैदिक वेद शाब्दिक अर्थ क्या है? ज्ञान। सर्वाधिक प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। आर्य शब्द किसको इंगित करता है? श्रेष्ठ वंश को। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल सूक्त हैं? दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त। त्रयी नाम किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तीनों वेदों को। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद। यज्ञ संबंधित विधि विधानों की जानकारी किस वेद में मिलती है? यजुर्वेद में। चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? अथर्ववेद में। उपनिषद किस परंपरा पर आधारित है? भारतीय दर्शन परंपरा। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम देवता को समर्पित है? नौवां मंडल। अध्यात्म ज्ञान से संबंधित नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद से प्राप्त हुआ था? कठोपनिषद से। उपनिषद काल के राजा अश्वती, अश्वपति किस स्थान के शासक थे? कैकेयी के। मोक्ष प्राप्ति के साधन की चर्चा किस वैदिक साहित्य में की गई थी? उपनिषद। वैदिक नदी अस्कनी की पहचान किस नदी के रूप में की गई? चिनाब नदी के किनारे। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक बार वर्णित नदी कौन सी है? तो सिंधु नदी। वैदिक काल में प्रयुक्त शब्द प्रमुख शब्द गाय को कहा जाता था अगन्या, जिसका वध न हो। राजा को कहा जाता था गोपा, अतिथि को कहा जाता था गोहंत, गोहन, धनी व्यक्ति को कहा जाता था गोमंत, युद्ध को कहा जाता था गवष्ठी, गेसु गम्य, पुत्री को कहा था दुहिता, अनाज को धान्य, मरुस्थल को धन धन्व, उपजाऊ भूमि को उर्वरा, पशु पशुचारण योग्य भूमि को खिल, हल से बनी, हल से बनी नलियां को कहा जाता था सीता। कौन सा वेद, कौन सा वेद ऋग्वेद पर आधारित संगीतमय ऋचाओं का, ऋचाओं का संकलन है? सामवेद। वर्ण व्यवस्था का सर्वप्रथम विचरण विवरण कहाँ से मिलता है? तो ऋग्वेद के दसवें मंडल से। पूर्ण वैदिक काल किन दो संस्थानों, किन दो, किन दो संस्थाओं का राजा, राजा पर नियंत्रण होता है? तो सभा और समिति का। वैदिक देवताओं का पुरोहित किसे माना जाता है? बृहस्पति को। ऋग वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका प्रयोग किस वस्तु के लिए किया जाता है? सिक्के के लिए। पुरुष मेध प्रथा का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो शतपथ ब्राह्मण में। नीचे देख लीजिए ऋग्वेद कौशिकी इतरे एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हो गया, उपनिषद आपका कौशिकित इतरे अरण्यक।
ऐतरेय कौशिक के अध्याय होत्री उपवेद हो गया आपका आयुर्वेद। और नीचे देख लीजिएगा दोस्तों, पारसियों के ग्रंथ जिंदा अवेस्ता में जिस अहुर मंदा अहुर मजदा का वर्णन मिलता है वहाँ असुरों के देवता है। अगला देखिए क्या है, अगला भी यही है आपका दोस्तों। ईरान से भारत के आर्यों का आने की सूचना किस अभिलेख में मिलती है? तो बोगाज कोई अभिलेख में। उत्तर वैदिक काल में किस क्षेत्र को आर्य संस्कृति की धुरी का समझा जाता है? तो अंग एवं मगध। गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस काल में हुआ था? ऋग्वेद काल में। ऋग्वेद काल में जनता का विश्वास किसमें मिला था? बाली एवं कर्मकांड प्रसिद्ध दशराज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा लड़ा गया था? पुरुषनी नदी जो कि रावी नदी किनारे पड़ता है। दशराज युग का वर्णन सर्व ऋग्वेद के दसवें सातवें मंडल में मिलता है। आर्यों का जीवन जीविकोपार्जन का मुख्य स्रोत क्या? पशुपालन एवं कृषि। ऋग्वेद में उल्लेखित यव शब्द यव शब्द किस कृषि उत्पाद के लिए प्रयुक्त किया जाता है? जौ के लिए वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली का क्या नाम था? वंशानुगत राजतंत्र प्रणाली। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान को उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? तो अथर्ववेद में। अथर्ववेद में सभा और समिति प्रजापति को दो पुत्रियों कहा गया है। गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद के तीसरे मंडल में। ऋग्वेद में किसको युद्ध का देवता समझा जाता है? इंद्र को। पूर्व वैदिक आर्यों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन है? इंद्र। गायत्री मंत्र की रचना किसने? विश्वामित्र ने। श्रीमद् भागवत गीता मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई? संस्कृत भाषा में। सत्यमेव जयते किस शब्द से लिया? मुंडकोपनिषद से लिया गया। और ऋग्वैदिक नदियां देख लीजिए विस्तृतता, उसका आधुनिक नाम क्या है? झेलम। विपाशा का नाम व्यास है। बृहस्पति दृश्य सदी घग्गर नदी, चैतंगी नदी, कुम्भ हो गया, कुरम हो गया, कुंभा हो गया, काबुल, सदानीरा, कंडक, अस्किनी, चिनाब हो गया, सुत्रादी, सतलज, गोमुल, गोमती, सिंधु सिंधु सरस्वती, घग्गर और सुसोमा हो गया, सोहन, सवस्तु, स्वात। ऋग्वेद का ऋग्वेद का मूल ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? ब्राह्मी। ऋग्वेद का मूल लिपि ब्राह्मी। जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ने वाला पढ़ाने वाला अध्यापक क्या कहलाता है? तो उपाध्याय। राजा की उत्पत्ति का संबंध राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत किस ब्राह्मण राज में मिलता था? ऐतरेय ब्राह्मण में शुल्बसूत्र किस विषय पर सर्वाधिक पुस्तक है? ज्यामिति पर अस्तोमा सदगमय वाक्यांश कहाँ से लिया गया? बृहद नारायण उपनिषद से। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? चिकित्सा से। याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का उल्लेख कहाँ मिलता था? बृहद नारायण को उपनिषद में। वैदिक काल में लंबे समय तक अविवाहित रहने वाले कन्या को क्या कहा जाता? अमाजू। वैदिक काल में द्विज श्रेणी में कौन सा शामिल था? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य। ऋग्वेद में सरस्वती नदी को सर्वाधिक पवित्र बताया गया है और इसे इसे नदीतमा व नदियों की माता की संज्ञा दी गई है। आगे देखिए क्या है दोस्तों, जैन धर्म आ गया। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव, आदिनाथ। तीर्थंकर शब्द किससे संबंधित है? जैन धर्म से। अनेकांतवाद किस धर्म का मूल सिद्धांत एवं दर्शन है? जैन धर्म का। जैन धर्म में कर्म परमाणु के पूर्ण विनाश के संचित करने की अवस्था को क्या कहते हैं? निर्जरा। जैन धर्म में जैन धर्म में संवर का क्या अभिप्राय? जीवों की ओर जीवों की ओर नए कर्म का प्रवाह रुक जाना। गंग वंश में राजा राजमल चतुर्थ के मंत्री एवं सेनापति चामुंड राय ने नौ सौ चौहत्तर चौहत्तर ईस्वी में श्रवण गेल श्रवण बेलगोला के पास एक जिन मूर्ति का निर्माण करवाया था, जो बाहुबली बाहुबली गोमतेश्वर की मूर्ति कहलाती है। यहाँ पर बारह वर्ष में अंतराल पर मनाया जाने वाला उत्सव महामस्ताकाभिषेक के नाम से जाना जाता है। त्रिरत्न किस सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण, सम्यक ज्ञान किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। आजीवक संप्रदाय संपादक मखली गोसाल। अनुव्रत सिद्धांत किस धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से। यापनीय किस का साक्ष्य तो जैन धर्म का। प्रारंभिक जैन साहित्य किस भाषा में लिखे गए? अर्धमागधी भाषा। पार्श्वनाथ ने संबंध होने के कारण कौन सा स्थल जैन जैन सिद्ध क्षेत्र कहलाता? सम्मेद शिखर। जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के पश्चात निर्मित श्वेता श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? स्थूलभद्र। किस जैन संगीति में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ था? प्रथम जैन संगीति पाटलिपुत्र। जैन संगीति सम्मेलन कहाँ कहाँ हुआ था? देख लीजिए, प्रथम संगीति आपका तीन सौ ईसा पूर्व में स्थान पाटलिपुत्र जो कि बिहार में पड़ता है। अध्यक्ष इसके स्थूलभद्र द्वितीय हुआ था पाँच सौ बारह वल्लभी गुजरात श्रम श्रमाश्रम इसके के अध्यक्षता में हुई थी। जैन तीर्थांकर जैन तीर्थांकरों के क्रम में अंतिम कौन था? महावीर स्वामी। महावीर स्वामी जन्म हो गया पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व। जन्म स्थान वैशाली के कुंडग्राम के निकट। पिता सिद्धार्थ, माता त्रिशला लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी। बचपन का नाम वर्धमान महावीर, पत्नी यशोदा, कुंडीय क्षेत्र कुंडीय गोत्र से राजा समर्पित कन्या पुत्री प्रियदर्शना अनेजा, प्रमुख उपाधि केवल केवल और निर्वाण प्राप्ति पावापुरी में राजगृह, बिहार में बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईस्वी में सस्तीपाल के यहाँ मल्ल गणराज के प्रधान का शासित क्षेत्र। स्यादवाद सिद्धांत किससे संबंधित है? जैन धर्म से। उत्तर प्रदेश में स्थित कौन सा स्थान बौद्ध एवं जैन धर्म का दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है? कौशाम्बी। सोलह महाजनपदों का उल्लेख किस जैन किस जैन रचना में मिलता है? तो भगवती सूत्र। बराबर की गुफाओं का निर्मित किस लिए किया जाता है? तो आजीविकों के आवास के लिए। पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें महाव्रत का रूप में क्या जोड़ा था? ब्रह्मचर्य। महावीर स्वामी ने अहिंसा, सत्य, असत्य, चोरी न करना, अपरिग्रह, संपत्ति अर्जित न करना, ब्रह्मचर्य, पंच महाव्रत की शिक्षा दी थी। जैन धर्म कल्प सूत्र के रचयिता कौन है? भद्रबाहु। जैन मूर्ति पूजा का प्राचीनतम प्रामाणिक अभिलेख कहाँ मिलता था? हाथी गुम्फा अभिलेख में। जैन संप्रदाय में विभाजन के पश्चात स्थूलभद्र के अनुयायी श्वेतांबर जबकि भद्रबाहु के अनुयायी दिगंबर कहलाए। आगे चलिए दोस्तों, आगे आपका आ गया बौद्ध धर्म। वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा दोस्तों, हम तो आपको बता ही देते हैं क्या करके पढ़ रहे हैं, जहाँ छूटता है तो आप देख लीजिएगा एक बार से फिर से। बौद्ध धर्म महा महात्मा बुद्ध की शिक्षा सर्वप्रथम किस रूप में संकलित त्रिपिटक के रूप में महाभिनिष्क्रमण से क्या तात्पर्य है? बुद्ध के गृह त्याग की घटना, बुद्ध को ईश्वर के रूप में पूजने वाला बौद्ध संप्रदाय कौन था? महायान। किस बौद्ध संगीति में बौद्ध संघ स्थारवादी तथा महासंघिक जैसे दो भागों का विभाजित हुआ था? द्वितीय संगीति में बौद्ध मत की उपसंपदा पद से क्या तात्पर्य? बौद्ध भिक्षु से धर्म परिवर्तन की अंतिम अवस्था बुद्ध किसके राज्य के में कौशाम्बी आए थे? उदयन के राज्य में। बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य हैं, दुख दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोधगामी प्रतिपदा। बौद्धों के बौद्धों के रामायण के नाम से प्रसिद्ध बुद्ध चरित्र के रचनाकार अश्वमेघ अशोक का कौन सा अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? रुक्मिणी देवी स्तंभ अभिलेख। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अधिकार मौलिक अंतर कौन सा है? देवी देवताओं की पूजा। बुद्ध की सर्वाधिक मूर्तियों का निर्माण गंधार शैली में हुआ था। बुद्ध को प्रथम प्रतिमा मथुरा कला शैली के अंतर्गत बनाई गई थी। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की इस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र में मिलता था। प्रथम उपदेश।
बोध गया के महाबोधि मंदिर का, महाबोधि मंदिर का संबंध संबंध गौतम बुद्ध के जीवन को किस महत्वपूर्ण घटना से, गौतम बुद्ध के ज्ञान प्राप्ति से, बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित, आचरण की शुद्धता एवं पवित्रता से। बौद्ध धर्म का वास्तविक संस्थापक महात्मा बुद्ध, जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, जन्मस्थली आपका लुम्बिनी कपिल वस्तु वर्तमान रुकदेही नेपाल में पड़ता है। पिता शुद्धोधन शाक्य के राज कपिल वस्तु के शासक, माता महामाया देवी कोलीय गणराज के बचपन का नाम सिद्धार्थ, गोत्र गौतम, पालन पोषण विमाता प्रजापति गौतमी ने किया था, पत्नी यशोधरा, पुत्र राहुल, सारथी चन्ना, घोड़ा कंथक, ज्ञान प्राप्ति स्थल गया, बोध गया, निरंजना नदी के तट, घटना संबोधि, प्रथम उपदेश स्थल ऋषि पतन सारनाथ, शिष्य आनंद बसु उपाधि, धर्म प्रथम धर्म प्रचार का स्थल हो गया शाक्य, काशी, मगध, अंग, मल्ली, बज, कौशल राज्य। जीवन का अंत हो गया चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, आयु अस्सी वर्ष में, वैशाख पूर्णिमा कुशीनगर में। बुद्ध के जीवन काल में ही कौन प्रमुख, कौन संघ प्रमुख बनना चाहता? देवदत्त। भारत में मूर्ति पूजा की नींव बौद्ध धर्म ने रखी थी, तो सर्वप्रथम बुद्ध की प्रतिमाओं का पूजन किया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, भारत में मूर्ति मूर्ति पूजा की नींव बौद्ध धर्म ने रखी थी। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस काल में हुई? तो गुप्त काल में। अष्टांगिक मार्ग का संकलन किससे संबंधित? धर्मचक्र परिवर्तन से। बौद्ध संघ में भिक्षुओं के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति कहाँ दी गई? तो वैशाली में। सम्राट अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघ मित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए श्रीलंका भेजा था। आगे देखिए क्या है दोस्तों, ये बौद्ध संगीति आ गया दोस्तों।